2016 नवंबर हर साल आती है 26 नवंबर को मौसं बहुत अच्छा रहता है ठंड होती है बहुत ज़्याधा ठंड भी नहीं होती तेनमें धूप रहती है 26 नवंबर भारत के लिए सारे उत्सवों में सारे फैस्टिबॉलनों में जितने भी फेस्टिबल भारत में अब तक आये हैं, उन समय सबसे बड़ा फेस्टिबल है, क्योंकि 26 नमबर को जो सम्विधान लिखा गया, उसको अंगिकार किया गया, उसको माना गया, और भारत के सभी लोगों ने उसको माना, सम्विधान को बावा साब से जोड़ कर और बताया जाता है, क्योंकि जितने भी SC, ST, OBC हैं, उनको इससे बहुत फायदा होता है, इसलिए ये माना जाता है, क्योंकि ये सम्विधान बावा साब ने भारत की गरीब जिन्ता के हिसाब से लिखा, मगर इसको मानने वाले जितने लोग थे, उनमें सारे सारे OBC या अधर लोग थे, शुलकास लोग नहीं थे उसमें, क्योंकि बावा साब एक अकेले ऐसे थे, जो इस पक्ष में आते थे, इसलिए ये पूरे देश का सम्विधान है, मगर इसको मानने वाले, इसको जानने व किसी भी देश का जो सम्विधान होता है, वो उस देश की जान होता है, अगर जान सलामत रहेगी, तो देश सलामत रहेगा, वावा साब ने जो प्रारू बनाया, वो सारे दुनिया के देशों को समझ कर, जान कर, पढ़कर, बहुत महनत से, और सारी जितनी भी विशे या वहां के लोगों की रही, जो परिशानिया रही, उनको देखकर, और जितने भी लोगों के रहने के तरीके थे, कल्चर थी, भासा थी, उन सब को समायत करकर, एक ऐसा इंटीग्रेट पूराम बराया, ऐसा एक समिधर मराया, जो पूरी दुनिया में, 20 से ज़्यादा दे जो उनकी legislative body है, यानि कानून बनाने वाले जो लोग है, जिनको आप MP, MLA कह सकते हैं, वहीं तक सीमित है, इसको आम पबलिक में परचारित नहीं किया गया, नहीं बताया गया कि इसकी कितनी बड़ी मानता है, और यह कितनी important चीज है किसी देश के लिए, दुनिया जानती है कि भारत का सम्विधान सबसे अच्छा सम्विधान है, देश को आगे बढ़ाने के लिए, मगर देश के नागरिकों को यह पता नहीं है, कि सम्विधान क्या होता है, और इसके fundamental rights क्या होते हैं, चुकि 26 नौमर आ रही है, तो जितने भी activists हैं, वो सारे के सारे सम्विधान को जगा पाते हैं, वो इंडिया गेट पर picnic मनाने के लिए, अपने बच्चों के साथ अपना खाना बना के लाते हैं, क्योंकि इंडिया गेट पर बहुत बड़ा जगे खाली होती है, और मौसम बहुत बढ़िया होता है, और वहाँ light और वहाँ parking सुविधा मेट्रों से आने क बहुत अच्छी होते हैं, बागी पूरे दुनिया के अंदर इसको अच्छी तरह से मनाते हैं, आप बहुत ज़्यादा इसको मनाना चाहें, तो अपने घर में लैट जला सकते हैं, घर के बाहर लैट जला सकते हैं, लोगों को मिठाई बाट सकते हैं, कोई रेली निकाल सकत कोई सम्विधान की देश ना कर सकते हैं किसी सम्विधान-इक्षॉर्ट को बलाके चौटी सभालागा के उससे पूछ सकते हैं, वकीलों को बला सकते हैं जो वकील इतने सारे हजारों क posled में강 है thuके लोका दायत वह है कि वह समिधान को पढ़ाएं, इंटरनेट पर पढ़ाएं, वीडियो बनाएं, उसकी फेस्बुक पर पढ़ाएं, अपनी वॉइस में पढ़ाएं, उसकी मंपलेट छबाएं, उसकी किताब में छबाएं, सरल भासाओं में चबाएं और सभी भासाओं में उसको बोले और बताएं जितना सम्विधान आप पढ़ेंगे, जितना सम्विधान जानेंगे आपको आश्चर होगा कि ऐसी सम्ता भरी किताब, ऐसी किताब जो देश को बहुत आगे तक ले जा सकती है उसका अभी तक भी जानकारी उन लोगों को नहीं हुई जिनको इससे फायदा होता है यानि कि देश के लोगों को, इसलिए देश के लोगों को सम्विधान बताने की जुमदारी देश के लोगों की है क्योंकि सम्विधान देश के लोगों द्वारा देश के लोगों को और देश के लोगों के लिए ही बना हुआ है 26 नॉबर की आपको अग्रीम बधाई है हर साल की तरह अगर आप दिली में हैं तो इंडेगेट आईए पिकनिक मनाईए साम को अपना भोजन साथ लेके आईए कहीं बहार हैं तो वहाँ पिकनिक मनाईए अपने घर पे मनाईए मिठाई बाटिये, मिठाई खिलाईए एक दूसरे को बधाया दी दीजिए अच्छे कपड़े पहनिए धुले कपड़े, साफ कपड़े, नए कपड़े मिठाई में गुर्बी हो सकता है, चीनी भी हो सकती है जिसकी जैसी हैचेते वो हो सकती है खिलाएं जरूर, अपने बुद्ध बिहारों में कवीर भवन में, वालमी की भवन में देश के किसी विस्ते में जाएं पूरा देश आपका है, पूरा समिधान आपका है खुशिया मनाईए, खुशिया बाटिये धन्यवाद कर दाएं